किसान साथियों नमस्कार, आप सबका एक बार फिर हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान चैनल में। किसान साथियों, आज का विषय है नींबू की बागवानी और बारहमासी कागजी नींबू। किसान साथियों, जब से मैंने नींबू पर कुछ वीडियो बनाई है जिसमें नींबू के बारे में विस्तार से बताया है, उनकी प्रजातियों के बारे में बताया है, तो मेरे को काफ़ी उत्तर आए हैं और ये कहा गया है कि ये बारहमासी कागजी नींबू भी क्या कोई वैरायटी होती है। तो चलिए आज हम चर्चा करते हैं इसी बात पर, बारहमासी कागजी नींबू आखिर क्या है ये। चलिए मैं समझाने की कोशिश करता हूं आपको। किसान भाइयों किसान भाइयों अगर आप इस शब्द का बारहमासी कागजी नींबू, इसे तीन शब्दों में तोड़ लीजिए, बारहमासी, कागजी और नींबू। नींबू एक संज्ञा है जिसे आप जानते हैं कि ये एक वस्तु है, सबको पता है नींबू क्या होता है, उसमें रस होता है, खट्टा होता है, बीज हो या नहीं हो अभी हम इस चर्चा में नहीं पढ़ते। अब यह है कागजी। कागजी नींबू वो नींबू होता है जो गोल होता है, जिसका के आप अगर देखोगे वजन जो है ना कभी भी 50 ग्राम से ज़्यादा नहीं होगा। 40 से 50 ग्राम के बीच में ये कई यूनिवर्सिटीज़ ने इस बात का प्रमाण दिया है। अब आता है बारहमासी, बस यही एक खेल है। बारहमासी शब्द आपको कहीं भी नहीं मिलेगा, अगर मिलेगा भी तो इसका कोई वैज्ञानिक प्रमाण नहीं है। तो आइए हम यहीं से चर्चा अपनी शुरू करते हैं कि ये बारहमासी क्या चीज़ है, क्या कोई वैरायटी है ये। चलिए, सबको पता है, गूगल से जो पूछो वो बताता है। हम गूगल करते हैं इसको। हमने टाइप किया बारहमासी कागजी नींबू और देखिए क्या आता है। सबसे पहले दो ऐड आए हैं जिनमें के जो नर्सरी वालों के ऐड हैं कि आप नींबू हमारे से लीजिए। उसके बाद कुछ वीडियोज हैं और उसके बाद एक सबसे जो नीचे शुरू होता है वीडियोज के बाद में, उसका हेडिंग है, मैं टाइटल पढ़कर बताता हूं, नींबू की सबसे अच्छी वैरायटी होती है कागजी बारहमासी। इसके अलावा कहीं भी आपको बारहमासी कागजी बारहमासी नींबू लिखा हुआ नहीं मिलेगा। अब हमने यहाँ पर क्लिक किया और देखते हैं ये क्या है। जब हम इसके अंदर देखने गए तो हमने देखा कि ये दैनिक भास्कर में एक न्यूज़ है और वहाँ एक किसान ने या किसी व्यक्ति ने ये पूछा है कि मुझे नींबू के पौधे लगाने हैं, कोई हाइब्रिड वैरायटी बताइए।
और भाई साहब तो ठहरे पत्रकार, उन्होंने सीधे लिख दिया बारहमासी कागजी नींबू सबसे अच्छा नींबू होता है और आप किसी भी सरकारी नर्सरी से ले लीजिए। और शुरू हो गया बारहमासी। ये तो हुई एक बात। उसके बाद थोड़ा नीचे जाओगे तो आप देखोगे कि वहाँ पर एक अन्य टाइटल है जो है इस प्रकार है, पौने दो एकड़ nimboo ki bagavani से सालाना कमाई पाँच से छः लाख रुपए। अब भाई जब तक के किसी चीज़ में सनसनी न हो तो लोग उसे पढ़ते नहीं हैं, और प्रत्येक आदमी चाहता है कि मुझे अच्छे से अच्छी आमदनी हो और ज़्यादा से ज़्यादा आमदनी हो। अब चलिए इसको क्लिक करते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या है। आप देखेंगे ये एक जैन साहब हैं जिनका नाम है अभिषेक जैन, और वो संग्रामपुर गांव है जिला भीलवाड़ा में, राजस्थान के अंदर। बहुत अच्छी nimboo ki kheti करते हैं। तो उनके पास कोई पत्रकार पहुंचा और वो नींबू की जो बागवानी करने वालों में बहुत फेमस है। वो नींबू बहुत अच्छे उगाते हैं और जितना नींबू होता है अगर वो मार्केट में न जाए तो वे उसको अपने यहाँ ही उन्होंने प्रोसेसिंग प्लांट लगा रखा है। वो नींबू का रस भी निकालते हैं, वो नींबू से अचार। मेरी भी इच्छा थी कि मैं एक बार उनके बाग पर जाऊं और उनका इंटरव्यू करूं।
मेरी भी बना।
लॉकडाउन आ गया, नहीं तो अब तक मैं बहुत कुछ घूम चुका होता। अब मैं उनका आर्टिकल पढ़ता हूँ। मैंने वो पूरा आर्टिकल पढ़ा, आप भी पढ़िए, हिंदी में है। हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या। वहां पर मुझे कोई भी शब्द बारहमासी कागजी नींबू नहीं मिला। वे बात करते हैं कागजी नींबू की, लेकिन मुझे पढ़ते पढ़ते आप ये देखिए, ये सेंटेंस लिखा हुआ है, वाक्य लिखा हुआ है, वो वाक्य क्या है? नर्सरी हमेशा बीजू पौधे ही लें। यानी अगर आप नींबू का बाग लगाने की सोच रहे हैं तो नर्सरी हमेशा बीजू नींबू के बीज से बने हुए पौधे की ही नर्सरी लें। देखिए अभी तक इसी बात पर चर्चा हो रही थी, कई वीडियो दिखाई मैंने। ये जैन साहब हैं, आप उनसे पूछिए, उनके बाग में जाइए और देखिए कितने बहुत फेमस आदमी हैं, क्योंकि उसकी उम्र अधिक होती है। ये वाक्य मैं फिर पढ़ देता हूं, नर्सरी हमेशा बीजू पौधे ही लें क्योंकि इसकी उम्र अधिक होती है। आपको याद है डॉक्टर दिनेश पैठनकर जो पंजाब राव देशमुख कृषि विश्वविद्यालय के साइंटिस्ट हैं, उन्होंने तीन बातों में से ये एक बात है। एक प्रमाण मिला था जो आपका था वैज्ञानिक का, और एक है ये जो आदमी कार्यकर्ता जो उस काम को कर रहा है। अब आप सोच लीजिए, चलिए, ये तो हुआ बारहमासी कागजी नींबू, मेरे को इसके अलावा नहीं मिला। सिर्फ बारहमासी कागजी नींबू किसी ने शब्द दिया और एक ने उसका कागजी नींबू का उत्तर दे दिया। जब भी आप गूगल में सर्च करते हैं तो रिजल्ट कुछ दिखाई देते हैं। तो कभी-कभी आपने देखा होगा गूगल स्कॉलर के रिजल्ट आते हैं, वो प्रमाणित रिसर्च पेपर होते हैं, यानी कि वो अनुसंधान प्रपत्र होते हैं जिनमें वैज्ञानिक लोग उस पर रिसर्च अनुसंधान करने के बाद लिखते हैं। लेकिन यहाँ पर इस तरह का कोई नहीं है। तो मुझे लगा ये बारहमासी शब्द सिर्फ अपना ही बनाया हुआ है। चलिए अब बात करते हैं तीसरे पॉइंट की। जब आप और सर्च करते हैं तो अब की बार मैंने क्या किया, मैंने एक शब्द सर्च किया साई सरबती। आप जानते हैं साई सरबती कागजी नींबू होता है। तो जब इसे सर्च करेंगे तो फिर आप देखेंगे कि कुछ वीडियो आएंगे। उन वीडियो के नीचे जो वीडियो जैसे ही समाप्त होती हैं, एक आएगा उसमें लींबू, नींबू को मराठी में लींबू बोलते हैं, और ये कृषि विभाग महाराष्ट्र शासन की वेबसाइट है, उन्होंने इस पर कुछ लिखा है। तो कम से कम ये सरकारी है। जब भी हम कहते हैं कि सरकारी नर्सरी से लो, तो अब आइए इसके अंदर चलते हैं और देखते हैं इसमें क्या लिखा है। जब इसके अंदर जाते हैं तो इन्होंने, वैसे तो मराठी में है, आप इसे हिंदी में भी ट्रांसलेट कर सकते हैं, आप जाइए अवश्य। देखिए मैंने बार-बार ये कहता हूं, आप मेरी बात पर भी विश्वास मत कीजिए, आप खुद भी करके देखिए। तो वहां पर साई सरबती सर्च कीजिए और ये पेज आएगा और इसमें एक नीचे लिंक आएगा कि क्या आप हिंदी में पढ़ना चाहते हैं। हिंदी में मैंने नहीं पढ़ा, मैंने मराठी में ही दो शब्द जो थे, वैरायटी थी, मैंने उन पर ध्यान दिया। पहला था साई सरबती, आप सब जानते हैं ये कागजी नींबू की बहुत अच्छी और सबसे पुरानी वैरायटी है। दूसरा था फूले सरबती, जी हाँ, ये दोनों महाराष्ट्र में विद्यापीठ द्वारा, जो कृषि विद्यापीठ है उनकी बनाई हुई वैरायटी है, जिनमें से साई सरबती सबसे अच्छी वैरायटी है। लेकिन ढूंढने पर भी किसी वैरायटी का नाम बारहमासी कागजी नींबू नहीं मिला। कागजी नींबू, नींबू को कहते हैं जो गोल होता है, जिसका छिलका पतला होता है, जिसका वजन 50 ग्राम से ज़्यादा नहीं होता और उसमें खट्टापन बहुत होता है, उसको हम कागजी नींबू बोलते हैं। चलिए, यहाँ पर एक बात तो पता चली कि भाई बीजू पौधा, उन लोगों ने बताया है कि जब आप बाग लगाने की सोचें नींबू का, तो बीज से बना हुआ पौधा लें। चूंकि ये मैं नहीं कह रहा, अब ये अभिषेक जैन जी भी कह रहे हैं।
अब साहब ये है कि फिर ये बारहमासी कहाँ से आया, चलिए अब इस पर चर्चा करते हैं। बारहमासी का मतलब होता है, अर्थ होता है कि बारह महीने। अब साहब क्या ये बारह महीने क्यों दिया इसका नाम? तो कहते हैं इस पर बारह महीने फूल आते रहते हैं, जो कि सरासर असत्य है, झूठ है। आपने कल वाली मेरी वीडियो देखी होगी जिसमें मैंने अमरूद के अंदर बाहर नियंत्रण की बात की। इसी प्रकार नींबू में भी बहार होती है और नींबू पर भी तीन बार फसल आती है। पहली होती है हस्त बहार। हस्त बहार के फूल अक्टूबर नवंबर में आते हैं और इसकी फसल हमें गर्मियों में मिलती है। गर्मियों का मतलब अप्रैल और मई में मिलती है। और इस समय नींबू का भाव बाजार में सबसे अधिक होता है और प्रत्येक आदमी ये चाहता है कि मेरे नींबू गर्मियों में आए। और कुछ नर्सरी वाले ये कहकर बेचते हैं कि इसमें भरपूर गर्मी में फसल आता है। अरे ये आपकी नहीं है, ये नींबू की अपना गुण है। अब इसे आप ले पाते हैं या नहीं ये अलग विषय है, जो मैं अगली वीडियो में बताऊंगा। दूसरी बहार होती है आपकी अंबिया बहार। अंबिया बहार के जो फल हैं, वो फूल हैं, वो फरवरी मार्च में आते हैं। फरवरी से शुरू होते हैं, मार्च तक फल आते हैं, फूल आते हैं इसके। फूल के बाद में आपको फल मिलता है जून जुलाई में, यानी जुलाई अगस्त तक इसका आपको फल मिलता है। थोड़ा कम होता है बरसात में भी, हमारे नॉर्थ इंडिया में, उत्तर भारत में अधिक नींबू खाया जाता है। और तीसरी होती है मृग बहार, जिसमें जुलाई अगस्त में फूल आते हैं और सर्दियों में हमें मिलता है नींबू। और ये नींबू जो एक पाकिस्तानी वैरायटी है जिसे कुंभ काट बोलते हैं, उसका छिलका पतला होता है, नींबू थोड़ा कम होता है, लेकिन बहुत नींबू आते हैं सर्दियों में। तो लेकिन लोग लगाते हैं। मैंने सुना है एक एकड़ में एक लाख रुपए की आपको नेट बचत हो सकती है उससे, और उसे तीस रुपये जो है ना करीब किलो मंडी के भाव में बेचते हैं लोग जो है ना। तो किसान साथियों, ये जो बारहमासी शब्द है ये कोई वैज्ञानिक तथ्य पर आधारित नहीं है। ये सिर्फ इसलिए ले लिया कि तीन बार फूल आते हैं। कोई मई जो है ना मई में फूल निकाल के दिखा दे, मई जून में मैं कहता हूँ तुम मुझे दिखाओ कि इस पर फूल आएंगे क्या? नहीं आएंगे, बिल्कुल नहीं आएंगे, कतई नहीं आएंगे। आप मुझे सितंबर, उसमें अगस्त सितंबर में दिखाओ क्या क्या फूल आएंगे? नहीं आएंगे, बिल्कुल नहीं आएंगे। और तीनों बहार की खासियत यही होती है कि तीनों में आपको एक निश्चित मात्रा में फल मिलता है।
अब आप ये कर सकते हैं कि किसी एक बहार को रोककर जो उसमें फल मिलता है उसकी उपज आप अगली बहार में जोड़ सकते हैं, जो कि हमने जैसे अमरूद में बताया था बाहर नियंत्रण। तो किसान भाइयों, बहकावे में मत आइए। बारहमासी कागजी नींबू कोई वैरायटी नहीं है। आप अगर किसी को लगता है तो मेरा नंबर मेरी वेबसाइट पर है, आप उसे दीजिए और उसे मुझे बताइए। आप बहकावे में मत आइए, कागजी नींबू लगाइए। अब कागजी नींबू में कितनी वैरायटी होती है, चूंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, ये मैं आपको बताऊंगा अगली वीडियो में, तो देखना ना भूलिए इसका अगला भाग नींबू की प्रजातियां। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।